यह यह लेवल एंगीजिनरा चाल का एन तुड़े भी आर क्लोंग डिसक시 अबाट अधा, हिस्टोग्राम इकुलाइजेशन, उससे पहले बात करो यहार, हिस्टोग्राम क्या होता है, है क्या, देखों हिस्टोग्राम में ग्राभ दिख्राओ ग्राफ सुइंग अपतवर ग् छोगरेट 256 डिफेरेंट पोसिबल इंटेंसिटी इस हो गई तो वहाँ पर 256 परकार की डिफेरेंट डिफेरेंट वेल्यू को यह ग्राफ के अंदर स्यों करता है वह हिस्टोग्राम होता है आया समझ में Histogram Equalization देखो This method is to boost the global contrast of an image It looks more visible देखो अब आपको picture शो करिए कितना dull है कितना bright है bright समझ पार हो कितना look visible यानि दिख पार है यह कितना grey था अब यह कितना ज्यादा चमक रहा है या कितना ज्यादा visible हो पार है हमको तो यह boost कर रहा है क्या कर रहा है global contrast of an image It looks more visible इसके अंदर एक formula पूल यह जाता है कि hv equal to round of cdfv cdf min m multiply n minus cdf min multiply l minus 1 देखिए cdf आपका cumulative distribution function जो आप पहले भी निकाल सकते हो पहले भी मैंने बताए करी बार so l is maximum intensity value 256 everyone know आपको इतना पता होना चाहिए अगर मेरी वीडियो इस्टार्टिंग से देख रही हो आगे देखिए m is your image width n is your image height और s है आपका equalized value तो इस प्रकार से आप समझ पार हो histogram में आपको यह पूरा detail बताना है histogram क्या होता equalization क्या होता इसका formula क्या होता diagram भी show कर सकते हो आप अपने coding बना के pencil के through फिलाल वीडियो में इतना ही आई I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी and thank you so much watching this video वीडियो को like करो, comment करो, share करो जादे जादा लोगों मैं जल्धाजीर होता हूँ नेक्स वीडियो के साथ हिंजे बारात